नमस्कार, Drishti CUET Hindi के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। मैं हूं संजूर और जैसा कि आपको पता है कि CUET अंडर ग्रेजुएट का नोटिफिकेशन 9 फरवरी को आ चुका है। तो इसी सिलसिले में आज हम लोग बातचीत करेंगे CUET के बारे में कि CUET क्या है और इसके मतलब इसमें जो भी महत्वपूर्ण जानकारी होगी उस पर हम लोग आज चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले आप यह जानिए कि CUET इसका नाम क्यों रखा गया। एक्चुअली CUET का मतलब क्या है यहाँ पे, कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट, और ये अंडर ग्रेजुएट मतलब यूजी। एक्चुअली यूजी क्यों लिखा गया, क्योंकि इसमें दो तरह के एग्जाम होते हैं, एक यूजी होता है और एक पीजी होता है, मतलब पोस्ट ग्रेजुएट। यूजी का मतलब जब आप ट्वेल्थ करके किसी सेंट्रल यूनिवर्सिटी, स्टेट यूनिवर्सिटी या कोई भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं तो आप वहाँ पे अंडर ग्रेजुएट कोर्स करते हैं, और जब आप ग्रेजुएशन कर चुके होते हैं तब आपको आगे की पढ़ाई करने के लिए, मतलब पोस्ट ग्रेजुएशन जब आपको करना होगा तो आप उसमें CUET के पीजी एग्ज़ाम को देंगे। तो अभी जो हम लोग बातचीत करेंगे वो CUET UG के बारे में बात करेंगे, और नोटिफिकेशन कब का है, 2023 का। मतलब यह जो एग्जामिनेशन है 2023 कह सकते हैं इसको, ठीक है। तो अब हम लोग देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट करते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दें कि इसमें जितने भी इंडिया में सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं वो तो पार्टिसिपेट करेंगे ही, ये तो मतलब मैंडेटरी है। जैसे कि अलीगढ़ यूनिवर्सिटी है, आसाम यूनिवर्सिटी है, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी है, दिल्ली यूनिवर्सिटी है, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी है। मतलब जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं इंडिया में वो पार्टिसिपेट करेंगे, मतलब सेंट्रल यूनिवर्सिटी जिसको केंद्रीय विश्वविद्यालय भी कहते हैं, ठीक है। उसके अलावा, ठीक है ना, प्राइवेट यूनिवर्सिटी, ठीक है, स्टेट यूनिवर्सिटी, ठीक है, डीम्ड यूनिवर्सिटी, ये सब भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं इस एग्ज़ाम में अपने कॉलेज में या अपने यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने के लिए। बेसिकली पहले क्या होता था कि जब आप ट्वेल्थ करके आते थे तो आपको हर यूनिवर्सिटी के लिए अलग-अलग एप्लीकेशन डालना पड़ता था या फॉर्म अप्लाई करना पड़ता था। फिर सारे यूनिवर्सिटी अपना अलग-अलग एंट्रेंस टेस्ट कराते थे या कट ऑफ के आधार पर एडमिशन लेते थे। उसमें स्टूडेंट को बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता था। तो इसी सब चीज़ को देखते हुए सरकार ने कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट का फैसला लिया। इसमें क्या है कि आपको एक ही एग्ज़ाम देना है और उसी बेसिस पे, उसी एग्ज़ाम के रिजल्ट के बेसिस पे आपको किसी भी यूनिवर्सिटी में आपको दाखिला मिल जाएगा, मतलब आपके मेरिट के, आपके मार्क्स के आधार पे, ठीक है। फिर आपको सेंट्रल यूनिवर्सिटी एक अपना लिस्ट जारी करेगा या एक अपना कट ऑफ जारी करेगा, फिर उसके आधार पे आप अपने मतलब मार्क्स के आधार पे आप उसमें दाखिला ले सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया सेंट्रल यूनिवर्सिटी। अब बात करते हैं कि CUET एग्जाम कंडक्ट कौन कराता है। जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि ये एग्जाम कंडक्ट किसके द्वारा कराया जाता है। तो देखिए, इसको जो कंडक्ट कराया जाता है वो है NTA, मतलब National Testing Agency, ठीक है ना, इसके द्वारा कंडक्ट कराया जाता है। और यह जो है एग्जाम ऑनलाइन कंडक्ट कराया जाएगा। आपको यह भी बता दें, National Testing Agency एग्जाम को ऑनलाइन कंडक्ट कराएगी, ठीक है। अब इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात जो है वो देख लीजिए कि इसका फॉर्म कब से फिल होना शुरू हुआ है, तो 9 फरवरी से 12 मार्च, यहाँ पे लिख देते हैं 9 फरवरी से 12 मार्च, लगभग एक महीने का समय है आपके पास फॉर्म को अप्लाई करने का। और 12 मार्च में भी रात के 11:50 बजे तक, उससे पहले पहले आप फॉर्म को अप्लाई कर लें, ठीक है ना। उसके बाद आपका इसमें कुछ मान लेते हैं फॉर्म भरते समय आपसे कुछ गलतियां हो जाती है, ठीक है ना, तो उसके लिए भी आपको NTA मतलब CUET में एक चीज़ है कि करेक्शन इन पार्टिकुलर्स, मतलब आप इसमें कुछ करेक्शन कर सकते हैं। वो करेक्शन का टाइम उसने दिया है 15 मार्च से 18 मार्च। आप इसके बीच अपने फॉर्म में जो भी करेक्शन हो सकता है आप उसको कर सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद क्या है, 30 अप्रैल 2023 को आपका एग्जामिनेशन का सिटी मतलब आपको बता दिया जाएगा कि आपका किस शहर में पेपर होगा। उसके बाद आप एडमिट कार्ड, जाहिर सी बात है जब एग्जामिनेशन सिटी आपको पता लग जाएगा तो आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे, क्योंकि उसी में सारा डिटेल होगा एग्जामिनेशन सिटी का, स्टेट का और मतलब परीक्षा केंद्र का क्या नाम है। तो वो आपको सेकेंड वीक ऑफ मई में आपको एडमिट कार्ड मिल जाएगा, ठीक है। एडमिट कार्ड भी आपको ऑनलाइन ही डाउनलोड करना पड़ेगा, आपके घर पे वो नहीं जाएगा, मतलब आपको ऑनलाइन ही मतलब उसको डाउनलोड करना पड़ेगा। फिर है डेट ऑफ एग्जामिनेशन, सबसे जो महत्वपूर्ण चीज़ है कि अब एग्ज़ाम हमारा कब होगा, तो एग्ज़ाम जो है आपका 21 मई से 31 मई, मतलब 21 मई से इकतीस मई तक आपका एग्जाम होगा, ठीक है ना। इसमें एक चीज़ और है कि मान लेते हैं ये तो एग्जाम डेट NTA ने अनाउंस्ड किया है नंबर ऑफ कैंडिडेट को, मतलब पिछले साल के नंबर ऑफ कैंडिडेट को देखते हुए कि हाँ इतना ही कैंडिडेट पिछले साल जैसे लगभग पंद्रह लाख के करीब लोगों ने फॉर्म अप्लाई किया था। मान लेते हैं इस बार फॉर्म ज़्यादा अप्लाई हुआ या ज़्यादा कैंडिडेट एग्ज़ाम देने पहुंच गए, तो हो सकता है इस डेट में पूरा एग्ज़ाम कंप्लीट ना हो सके, तो एक रिजर्व डेट रखा गया है। रिजर्व डेट क्या है? फर्स्ट जून से सेवन जून। आप इसके बीच भी किसी का एग्ज़ाम हो सकता है, अगर वो उस डेट में एग्ज़ाम का उसका डेट नहीं आया तो घबराने की बात नहीं है। आप एक जून और सात जून, मतलब एक से सात के बीच भी आपका एग्जाम हो सकता है, क्योंकि यह रिजर्व डेट है, ठीक है। उसके बाद आपका आंसर की कब आएगा वो आपको बाद में वेबसाइट पे मिल जाएगा। और इसका वेबसाइट क्या है, W W dot N T A dot A C dot in और या C U E T Samarth dot A C dot in, इस पर भी आप कोई भी जानकारी को जाकर देख सकते हैं। उसके बाद आपका रिजल्ट NTA के वेबसाइट पे आपको उसके वेबसाइट पे बाद में अनाउंस किया जाएगा, जिसका भी डेट अनाउंस नहीं है, ठीक है ना। उसके बाद अब है कि सबसे उसके बाद जो महत्वपूर्ण बात क्या है कि इसमें आपको फीस कितना देना है, है ना। आप जब फॉर्म अप्लाई करेंगे तो जाहिर सी बात है फीस भी पे करना है। तो यहाँ पे एक चीज़ देख रहे हैं, इसमें तीन कैटेगरी में फीस दिया हुआ है, ठीक है ना। एक तो ये कैटेगरी है जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी और आउटसाइड ऑफ इंडिया। बट इसके अलावा यहाँ तीन कैटेगरी है, अप टू थ्री, अप टू सेवन और अप टू टेन सब्जेक्ट। ये क्या होता है, अप टू के बारे में आप ये जान लीजिए कि अगर आप तीन सब्जेक्ट तक चूज करते हैं तो आपको साढ़े सात सौ रुपये पे करने हैं। अगर आप सात सब्जेक्ट तक चूज करते हैं तो आपको पंद्रह सौ रुपये पे करने हैं। और अगर आप दस सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं जो मैक्सिमम है, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे अभी, तो उसमें आपको सत्रह सौ पचास रुपये पेमेंट करने हैं। E W S O B C के लिए अलग है, S C S T P W D candidate के लिए अलग है, ठीक है। तो इसके बारे में अभी बात करेंगे कि आप सब्जेक्ट को कैसे चूज करेंगे, अप टू थ्री का मतलब क्या है या सेवन का क्या मतलब है या दस का क्या मतलब है, ठीक है। तो चलते हैं आगे, देखते हैं क्या है। अभी जैसा कि आपको बताया था कि मोड ऑफ द टेस्ट मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट का मतलब आपका जो पेपर होगा वो कंप्यूटर पे होगा, ऑनलाइन एग्जाम जिसको कहते हैं, ठीक है। मतलब ये कंप्यूटर पे ही आपको एग्जाम देना होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस उसमें होंगे, मतलब पेपर मोड नहीं है, मतलब पेपर पेन से आपको एग्जाम नहीं देना है, ठीक है ना। आपका एग्जाम जो भी होगा वो कंप्यूटर पे होगा, आपको वहाँ पे माउस से अपने ऑप्शन को क्लिक करना पड़ेगा कंप्यूटर पे।
और एग्जाम जो है वो ऑब्जेक्टिव टाइप है, मतलब कि आपको एक क्वेश्चन दिया जाएगा, उसके चार ऑप्शन होंगे, उसी में से आपको एक आंसर को चूज करना है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का मतलब चार ऑप्शन होंगे आपके पास ए बी सी डी, उसी में आपको एक ऑप्शन जो आपका सही लग रहा होगा आपको उसको चूज करना है, ठीक है। अब क्या है मीडियम। अब जाहिर सी बात है कि अब अगला प्रश्न ये पूछा जाता है कि एग्जाम का मीडियम क्या होगा, हम किस लैंग्वेज में एग्जाम दे सकते हैं। तो आपके पास तेरह भाषाएं हैं, उसमें से आप किसी एक भाषा को चूज कर सकते हैं, ठीक है। सिलेबस है यहाँ पे, ठीक है ना, कि लैंग्वेज में कौन कौन सा सिलेबस है, डोमेन सब्जेक्ट है, जनरल टेस्ट है। तो अभी हम इस पे बात करेंगे कि लैंग्वेज टेस्ट क्या होता है, डोमेन टेस्ट क्या होता है और जनरल टेस्ट क्या होता है, ठीक है। इस पे अभी डिटेल में बात करेंगे। तो मोड ऑफ द एग्जामिनेशन आपको पता चल ही गया कि ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, जिसको फुल फॉर्म तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, शॉर्ट में इसको हम लोग सीबीटी भी कहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन पेपर आपको मतलब ये drawing from the national education policy, मतलब ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहत मतलब क्वेश्चन रहेगा आपका इसमें। और आप देखिए इसमें जो लैंग्वेज और एग्जामिनेशन सेंटर ये जो दिया हुआ है आप इसको समझिए। अगर आप सिर्फ इंग्लिश में एग्जाम देना चाहते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में, तो इंग्लिश लैंग्वेज क्या है ना कि ऑल ओवर इंडिया, मतलब सभी सेंटर पे इंग्लिश लैंग्वेज में पेपर आएगा। इंग्लिश और हिंदी में ये भी आपके सभी सेंटर पे होंगे। इंग्लिश और आसामीज़, अब आसामीज़ का क्या मतलब है कि जो आसाम से होंगे, जो आसाम के रहने वाले लोग होंगे, उनको वहाँ पे आसामीज़ में पेपर होगा और इंग्लिश में भी होगा। बंगाली के लिए भी क्या है कि बंगाल, त्रिपुरा एंड अंडमान एंड निकोबार में भी वहाँ पे आपको बंगाल और इंग्लिश में, मतलब बंगाली और इंग्लिश में पेपर मिलेंगे। उसी तरह गुजराती है, कन्नड़ा है, मलयालम है, मराठी है, उड़िया है, पंजाबी है, तमिल है, तेलुगु और उर्दू। उर्दू भी आपके ऑल ओवर इंडिया में मतलब अवेलेबल है, ठीक है। तो ये तो हो गया। अब देखिए, अब जो महत्वपूर्ण बात है स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, मतलब एग्जामिनेशन का स्कीम क्या होगा, पैटर्न क्या होगा, है ना। तो देखिए इसमें क्या है, पहला सेक्शन, उसके बाद है सब्जेक्ट टेस्ट और क्वेश्चंस टू बी अटेम्प्टेड। इस तीनों बात को आप समझिए। सेक्शन क्या है कि तीन सेक्शन में एग्जाम है, एक तो है आपका पहला, ठीक है, दूसरा और ये तीसरा। तो पहले में क्या है कि आपका इसमें भी पहला सेक्शन है आपका लैंग्वेज, और लैंग्वेज में भी आपका दो लैंग्वेज है, एक है वन ए और वन बी। वन ए में जो है ना वो आपके तेरह डिफरेंट लैंग्वेज है, जिसमें आप किसी एक को चूज कर सकते हैं। वन बी में क्या है, ट्वेंटी लैंग्वेज है, इसमें भी आप किसी एक लैंग्वेज को चूज कर सकते हैं, ठीक है ना। सेक्शन टू, ठीक है, अब यहाँ पे देख लेते हैं सेक्शन टू क्या है। सेक्शन टू है डोमेन टेस्ट। अब आप इसको अच्छे से समझिए, डोमेन टेस्ट क्या होता है। पहले आप ये बात समझ लीजिए कि लैंग्वेज में कितने पेपर हो गए, तैंतीस, मतलब इसमें तैंतीस सब्जेक्ट है लैंग्वेज में।
तेरह लैंग्वेज जो है और बीस मिला के तैंतीस हो गए। अब डोमेन में, डोमेन में टोटल है ट्वेंटी सेवन सब्जेक्ट, मतलब सत्ताईस, ठीक है। ये सत्ताईस सब्जेक्ट क्या है, तो जो आप ट्वेल्थ में पढ़ के आए होंगे ना, या कुछ सब्जेक्ट इसमें ऐसे होंगे जो आप नहीं पढ़े होंगे, जैसे मास कम्युनिकेशन है, कुछ ऐसे तरह के सब्जेक्ट हैं जो आप नहीं पढ़े होंगे, लेकिन ये कहीं ना कहीं ट्वेल्थ के सिलेबस के आधार पे है, ठीक है ना, ट्वेल्थ के सिलेबस के आधार पे है डोमेन टेस्ट। मतलब जो भी डोमेन टेस्ट चूज करेंगे उसको आपको ट्वेल्थ का सिलेबस फॉलो करना पड़ेगा। आप जो ट्वेल्थ में पढ़ के आए हैं उसी से आपको इसमें प्रश्न पूछे जाएंगे डोमेन टेस्ट में, ठीक है। इसमें सत्ताईस है, इसमें भी आप किसी एक सब्जेक्ट को चूज कर सकते हैं। उसके बाद है आपका जनरल टेस्ट। जनरल टेस्ट में क्या है कि आपको इसमें current affairs, maths, reasoning, numerical ability, ठीक है ना, इस तरह के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है ना। इसमें भी आप एक्चुअली इसमें एक ही पेपर है तो आप इसमें एक पेपर है तो एक ही चूज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह आपके थ्री सेक्शन है। अगर आप बात करें कि इस तीनों सेक्शन को मिला के टोटल कितने पेपर हो गए, तो देखिए लैंग्वेज में कुल थर्टी थ्री हो गए, ठीक है ना। डोमेन में कितने हो गए सत्ताईस, और जनरल टेस्ट में कितने हो गए एक। तो अगर तीनों को जोड़ दें तो ये टोटल सिक्सटी वन पेपर है, ठीक है। अब देखिए इसमें से सबसे जरूरी बात यह है कि इस इकसठ पेपर में आप मैक्सिमम कितना पेपर चूज कर सकते हैं। तो आप मैक्सिमम तीनों सेक्शन को मिला के दस सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं आगे पढ़ाई करने के लिए, ठीक है। तो आप कैसे कैसे चूज कर सकते हैं, मान लेते हैं आप इससे दो ले लें, ठीक है ना, इससे आप मान लीजिए सात ले लें और इससे एक ले लें, क्योंकि इसमें एक ही है जनरल टेस्ट में, सॉरी यहाँ है ना जनरल टेस्ट, तो जनरल टेस्ट में एक ही है तो आप इसमें एक ही लेंगे। उसके अलावा सात यहाँ से ले लें, दो यहाँ से ले लें, अब मान लेते तीन यहाँ से ले, छः यहाँ से ले, एक यहाँ से ले, इस तरह करके आप अपना दस कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। लेकिन हाँ, अब आपके मन में यह क्वेश्चन आ रहा होगा कि, कि दस पेपर देना है, तो ऐसा नहीं है, मतलब ये तो मैक्सिमम है ना, मैक्सिमम का मतलब आप दस से ज़्यादा नहीं दे सकते, लेकिन दस से कम दे सकते हैं। आप एक से दस जितना पेपर आपको चूज करना है आप चूज कर सकते हैं। लेकिन स्टूडेंट क्या होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा इसलिए चूज कर लेते हैं क्योंकि बहुत सारे यूनिवर्सिटी में बहुत सारे कोर्स नहीं होते हैं, किसी यूनिवर्सिटी में होते हैं, तो आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम चूज करना चाहिए जिससे कि आपको एडमिशन लेने में दिक्कत ना हो। आपके मतलब फेवरेट सब्जेक्ट समझ लीजिए कि आपको मान ले आगे चल के हिस्ट्री की पढ़ाई करनी है, आगे चल के आपको कंप्यूटर साइंस पढ़ना है, या आगे आपको लैंग्वेज में कोर्स करना है। मान लेते हैं किसी को पर्शियन पसंद है, किसी को मान लेते हैं उर्दू पसंद है, तो इस तरह करके आप अपना मैक्सिमम लेके चलिएगा, जिससे आपको आगे पढ़ाई करने में परेशानी नहीं होगी। अब आप पूछेंगे कि 10 चूज तो कर लेंगे तो एग्ज़ाम कैसे होगा? तो आपका एग्ज़ाम अलग-अलग शिफ्ट में होगा। हो सकता है कि आपका एक दिन में एक दिन में 3 शिफ्ट में पेपर होगा, 3 शिफ्ट में, ठीक है। तो हो सकता है कि आपका एक दिन में 3 एग्ज़ाम हो जाए, फिर अगले दिन आपका हो जाए, फिर हो सकता है कि अगले दिन ना हो के 2-4 दिन के बाद हो जाए। तो आपका एग्ज़ाम कभी भी उस डेट के बीच हो सकता है जो डेट आपको अभी बताया गया था, इस डेट के बीच। अभी एक डेट आपको बताया गया था ना कि 21 से 31 के बीच कभी भी हो सकता है, और अगर रिजर्व में जाएगा तो 1 से 7 के बीच कभी भी आपका पेपर हो सकता है। तो आपको इसको ध्यान रखना है और घबराना नहीं है कि हाँ मेरा एडमिट कार्ड पे एक दिन में 3 पेपर आ गया लगातार, तो आपको इसको मान के चलना है कि हो सकता है कि आपका एक दिन में 3 पेपर भी हो जाए, ठीक है। तो आप जितना सब्जेक्ट चूज करेंगे आपको उसी के अनुसार अपनी प्रिपरेशन को करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका। अब इसमें एक जो इंपॉर्टेंट बात है वो देख लीजिए कि पहले क्या होता था ना कि पहले आपको इसमें 50 में से 40 क्वेश्चन आपको चूज करना है। मतलब इस पहले सेक्शन में क्या होगा ना कि आपको 50 क्वेश्चंस आपके स्क्रीन पे दिखेंगे, मतलब आपके पेपर में 50 क्वेश्चंस होंगे, जिसमें कि आप लोग को 40 क्वेश्चंस के उत्तर देने हैं। मतलब ये आपको 10 क्वेश्चन कोई भी आप छोड़ सकते हैं, मतलब 40 क्वेश्चंस कोई भी आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। सेक्शन 2 में क्या है कि आपके स्क्रीन पे यहाँ पे 35/40 लिखा है और 45/50 लिखा है। इसका क्या मतलब होता है कि इसमें दो पैटर्न में एग्जाम होंगे, या तो आपके पेपर में 40 क्वेश्चंस होंगे या आपके पेपर में 50 क्वेश्चंस होंगे। सेक्शन 2 की बात कर रहे हैं, तो इसमें से आपको या तो 35 और इसमें या तो 45, मतलब कोई भी 35 प्रश्न आप इसमें बना सकते हैं, और अगर 50 दिखेगा तो आपको कोई भी 45 क्वेश्चंस आपको बनाने पड़ेंगे। उसी तरह अगर सेक्शन 3 की बात करें तो इसमें 60 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, जिसमें से आपको कोई भी 50 क्वेश्चंस के उत्तर देने होंगे। इसको हम क्लियर एक इस पे लिख देते हैं। पहले लिखते हैं सेक्शन 1, जिसको कहते हैं लैंग्वेज टेस्ट। इसमें आपसे 50 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जिसमें कि आपको 40 के उत्तर देने हैं, कोई भी 40। ऐसा नहीं कि आपको उसमें लिखा रहेगा कि आप 1 से 10 के दें फिर आपसे 20 से 30, ऐसा नहीं, कोई भी 40 आप चूज कर सकते हैं। उसके बाद है आपसे सेक्शन 2। इसमें ध्यान रखिएगा सेक्शन 1 में 1A और 1B दोनों की बात कर रहे हैं, है ना, मतलब 13 प्लस 20, मतलब 33 लैंग्वेज में कोई भी। सेक्शन 2 जो है आपका डोमेन, ठीक है, इसमें क्या होगा, इसमें आपके अगर 40 प्रश्न पूछे जा रहे हैं तो आप 35 प्रश्न के उत्तर देना, और अगर 50 प्रश्न पूछे गए तो आप 45 प्रश्न के उत्तर देना है आपको, ठीक है। ये हम 27 सब्जेक्ट की बात कर रहे हैं जो डोमेन में है। तीसरा है आपका सेक्शन 3, ठीक है ना, ये है आपका जनरल टेस्ट, जिसमें क्या है math, reasoning, current affairs, static GK, इस तरह के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। इसमें इस बार 60 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और आपको केवल और केवल किन्हीं भी 50 प्रश्नों के उत्तर देने हैं। अब आप ये बोलेंगे कि ऐसा क्यों बता रहे हैं, मतलब पिछले साल कुछ और था क्या? तो हाँ, पिछले साल थोड़ा सा चेंजेस ये था कि पिछले साल इसमें से 50 प्रश्न पूछे गए थे और मात्र 40 प्रश्न के उत्तर देने होते थे डोमेन में, और जनरल टेस्ट में 75 प्रश्न पूछे जाते थे और 60 प्रश्नों के उत्तर देने होते थे, जो कि इस बार नंबर ऑफ क्वेश्चंस को NTA ने कम किया है और इसको दो पार्ट में कर दिया है, या तो 35 या 45 देने होंगे 40 और 50 में से, ठीक है। ये सबसे महत्वपूर्ण बात है, ठीक है। अब देखते हैं सिलेबस, ठीक है। तो देख लीजिए लैंग्वेज में आपसे क्या पूछा जाएगा ना, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, ठीक है, डिफरेंट टाइप ऑफ पैसेजेज रहेंगे, factual, literary, narrative, literary, aptitude, vocabulary, इस तरह के आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे लैंग्वेज टेस्ट में, ठीक है ना। डोमेन में क्या होगा, आपके NTA के वेबसाइट में, मतलब C U E T dot Samarth dot A C dot in पे आपके ये सारे सिलेबस मेंशन है, तो आप वहां जाके अपने सिलेबस को डाउनलोड कर लेना। पूरा डिटेल सिलेबस है, सब्जेक्ट वाइज 27 सब्जेक्ट जो भी हैं उसके सारे डिटेल सिलेबस बहुत अच्छे से मेंशन्ड है। और आपको बस इतना याद रखना, ये 12th के बेसिस पे है। सिलेबस तो आप देख ही लेना, लेकिन आप कहीं ना कहीं इस बात को मन में बैठा लो कि आप जो 12वीं में पढ़ के आए हो ना, उसी के आधार पे आपके डोमेन का टेस्ट लिया जाएगा। अब आ जाते हैं जनरल टेस्ट, ठीक है ना। जनरल टेस्ट में क्या है, आपके जनरल नॉलेज है। जनरल नॉलेज में क्या होता है कि आपसे हिस्ट्री के क्वेश्चन पूछा जा सकता है, पॉलिटी है, इकोनॉमिक्स है, है ना, ठीक है। करेंट अफेयर्स, करेंट अफेयर्स में क्या हो सकता है, नेशनल इंटरनेशनल करेंट अफेयर्स, जो घटना मतलब घटती रहती है। मान लेते इस देश के प्रधानमंत्री दूसरे देश गए, दूसरे देश के प्रधानमंत्री हमारे देश आते हैं, कुछ क्या नाम है वो जो एग्रीमेंट होता है आपस में, ठीक है ना, इस तरह के आपसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं करेंट अफेयर्स में, ठीक है। जनरल मेंटल एबिलिटी, ठीक है ना, जनरल मेंटल एबिलिटी, इसमें क्या होता है कि आपसे मैथमेटिकल टाइप के प्रश्न पूछे जाएंगे, रीजनिंग के भी प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं, ठीक है ना। न्यूमेरिकल एबिलिटी, न्यूमेरिकल एबिलिटी में क्या होता है, आपसे मैथ के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और ये सब बेसिक्स प्रश्न होते हैं ना, ये बेसिक होता है, बहुत साधारण सा प्रश्न पूछा जाएगा।
क्योंकि इसलिए साधारण पूछा जाता है क्योंकि कई बच्चे टेंथ के बाद मैथ नहीं पढ़ते हैं और रीजनिंग तो बहुत लोग शायद पढ़े भी नहीं होंगे क्योंकि रीजनिंग का सिलेबस होता नहीं है टेंथ तक, तो इसलिए इसमें बहुत साधारण सा प्रश्न पूछा जाता है, बहुत डिफिकल्ट नहीं होता। तो आपको इस बात को ध्यान रखना है कि बहुत डिफिकल्ट प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। क्वांटिटेटिव रीजनिंग मतलब इसमें क्वांट और रीजनिंग दोनों मिला होगा, इसका नाम ही है क्वांट रीजनिंग। क्वांट रीजनिंग का मतलब, क्वांट का मतलब हो जाता है मैथ और रीजनिंग का मतलब हो जाता है मतलब रीजनिंग मतलब तर्क शक्ति हिंदी में जिसको कहते हैं। तो मैथ मैथमेटिकल रीजनिंग एक, एक तरह से इसको आप बोल सकते हैं, जिसमें क्या होगा, इक्वेशन से रिलेटेड प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जिसमें कि कहीं ना कहीं रीजनिंग का भी उपयोग हो रहा होगा और मैथमेटिकल इक्वेशन और मैथमेटिकल टर्म्स का यूज हो रहा होगा। आपको इसको समझना है, इसलिए इसके ब्रैकेट में देखिए लिखा गया simple applications of basic mathematical concept, arithmetic, algebra, geometry, mensuration, statistics, logical and analytical reasoning, ठीक है ना। तो लॉजिकल और एनालिटिकल रीजनिंग क्या होता है, देखिए लॉजिकल और एनालिटिकल रीजनिंग होता है मतलब जैसे आपसे कोई क्वेश्चन तर्क में पूछा जाएगा कि मतलब सरकार को यह कदम उठाना चाहिए या सरकार ने ऐसा कदम उठाया है तो आपकी क्या राय है, आपसे इस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे, या एजम्पशन, आर्ग्यूमेंट, इस तरह के इसमें प्रश्न पूछे जाते हैं ना, तर्क, ठीक है ना, संभावना, इस तरह के आपसे पूर्वधारणा, ठीक है, आ, कारण के प्रश्न, ठीक है ना, इस तरह के प्रश्न इसमें क्रिटिकल रीजनिंग में पूछे जाते हैं, जिसको लॉजिकल और एनालिटिकल रीजनिंग भी पूछे आ, कहा जा सकता है। इसमें आपके सिलोजिज्म के भी प्रश्न पूछे जाते हैं ना, कि आप अगर नहीं पढ़े होंगे तो आगे हम उन्हीं सब चीज़ों पे बातचीत करेंगे। तो आपको सिलेबस पता लग गया कि क्या क्या इसमें सिलेबस होगा। अब देखिए सबसे बड़ी बात है एलिजिबिलिटी। एलिजिबिलिटी का मतलब कि इस एप्लीकेशन को कौन कौन मतलब अप्लाई कर सकता है, इस फॉर्म को कौन कौन अप्लाई कर सकता है। तो सबसे ज़रूरी बात है कि आप ट्वेल्थ पास होना चाहिए या इसकी इसके इक्विवेलेंट जो भी कोर्स होता है आप उसको किए हुए हों, ठीक है ना। इक्विवेलेंट, इसके कोई भी इक्विवेलेंट कोर्स जो होता है ट्वेल्थ के आप उसको किए हो, ये आपको NTA के वेबसाइट पे दिख जाएगा कि आप इसमें कौन कौन सा कोर्स एलिजिबल है ट्वेल्थ के आधार पे। तो इसमें क्या appearing in CUET under graduate 2023, मतलब 2023 में जो भी लोग अपीयर करेंगे उसके लिए सबसे बड़ी बात है कि कोई एज लिमिट नहीं होता है। इसका ये मतलब नहीं कि एज लिमिट नहीं है तो ऐसा नहीं है। अगर आप मान लेते हैं 2023 में फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो ये मैंडेटरी है कि आपका 2021 में आपका टेंथ होना चाहिए, ठीक है ना, आप टेंथ पास कर चुके हो, ठीक है। उसके बाद है कैंडिडेट हुए passed the class twelfth equivalent examination, ठीक है, और अपीयरिंग, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं कई लोगों का मान लेते हैं कि फॉर्म भरते समय रिजल्ट ही ना आया हो, तो ऐसा थोड़ी कि वो फॉर्म अप्लाई नहीं करेगा, वो भी फॉर्म अप्लाई करेगा। बस इतना है कि वो 2023 में या तो एग्जाम दे चुका हो या दे रहा हो या उसका रिजल्ट आ चुका हो या आने वाला हो, वो सारे लोग CUET 2023 के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है ना। लिस्ट ऑफ क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन देख लीजिए, ट्वेल्थ में कौन कौन सा एग्जाम, अगर ट्वेल्थ के इक्विवेलेंट कौन कौन सा एग्जाम माना गया है तो यहाँ पे ये सारा मेंशन्ड है उसके बुलेटिन में। जो आप बुलेटिन डाउनलोड करेंगे उसमें आपको ये सब चीज़ दिख जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद देखिए शेड्यूल ऑफ एग्जामिनेशन, चैप्टर सात में दिया हुआ है शेड्यूल ऑफ एग्जामिनेशन, मतलब एग्जामिनेशन आपका कैसे कैसे होगा और कब कब होगा। तो आपको जैसा भी बताया गया कि 21 से 31 मई के बीच आपका एग्जाम होगा, ये आपको बताया ही जा चुका है। और रिजर्व डेट है 1 से 7 जून। सीबीटी फॉर्म में एग्जाम होगा, मतलब ऑनलाइन एग्जाम है, और तीन स्लॉट में होगा, स्लॉट वन, स्लॉट टू और स्लॉट थ्री, ठीक है। टाइमिंग और ड्यूरेशन ये आपको बाद में बताया जाएगा, ठीक है। आप वेबसाइट को विजिट करते रहना। एक बात यह है कि कंपनसेटरी टाइम जो है ना, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट, मतलब जो मतलब जो देख नहीं सकते ऐसे लोगों के लिए 20 मिनट, ठीक है ना, ईच आवर, मतलब हर घंटे 20 मिनट उसको एक्स्ट्रा दिया जाएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल के अनुसार, ठीक है ना। उसके बाद है examination will be held on multiple days in three shift in a day, मतलब एग्जाम ये तो तय बात है कि एक दिन में तीन ही होगा, लेकिन कितना दिन तक होगा ये तय नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो नंबर ऑफ कैंडिडेट्स पे डिपेंड करता है कि नंबर ऑफ कैंडिडेट्स कितना हमारे पास आ रहे हैं फॉर्म अप्लाई करके। मान लेते हैं ज़्यादा आ रहे हैं तो बहुत दिन तक एग्जाम चलेगा, थोड़ा कम है तो कुछ दिन में एग्जाम खत्म हो सकता है, ठीक है ना। तो तीन शिफ्ट में आपको एग्ज़ाम देने को मौका मिलेगा और आपके एडमिट कार्ड पे एग्ज़ाम का टाइम, ठीक है ना, और सेंटर, ये सब आपके एग्ज़ाम के एडमिट कार्ड पे मेंशन होगा, ठीक है ना। तो आप एग्ज़ाम के एडमिट कार्ड को आप अपने NTA के वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज जो हम इस टॉपिक पे जो चर्चा कर रहे हैं, इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात है जो हम लोग आगे बातचीत करेंगे ना, वो जनरल टेस्ट पे करेंगे कि जनरल टेस्ट में हम लोग को कैसे तैयारी करना है, क्या रणनीति होनी चाहिए और आगे कैसे इसकी पढ़ाई करेंगे जिससे आपका जनरल टेस्ट बहुत आसानी से क्लियर हो सके। और ये बहुत आसान भी होता है क्योंकि इसमें क्या है ना, बहुत बेसिक सा प्रश्न पूछा जाता है मैथ्स से, रीजनिंग से, और देखिए करेंट अफेयर से कहीं ना कहीं आप लोग वाकिफ़ होते हैं क्योंकि आज सब लोग के हाथ में मोबाइल है, इंटरनेट की दुनिया से जुड़े हैं, कोई भी नेता कहीं जा रहा है या फिर कोई भी घटना घट रहा है, कोई महत्वपूर्ण, कोई इंपॉर्टेंट व्यक्ति जो सेलिब्रिटी है उनकी मृत्यु हो जाती है, तो इस तरह के न्यूज़ आपके आसपास होते हैं और आप इससे वाकिफ़ होते हैं। तो ये थोड़ा आसान हो जाता है। बस इस पर क्या है कि आपको रिवाइज और अच्छे से तैयारी करने की ज़रूरत है। अगर आप इसको अच्छे से तैयारी कर लेते हैं तो आपका जनरल टेस्ट बहुत आसानी से हो जाएगा। इसमें साठ क्वेश्चन है, ठीक है ना, इसमें तीनों चीज़ हो जाएगा, ठीक है ना, करेंट अफेयर्स है, मैथ है और रीजनिंग है। हम इसको तीन ही कैटेगरी में अभी लेके चलते हैं, करेंट अफेयर्स, मैथ्स और रीजनिंग। और करेंट अफेयर्स या फिर आप कह लें जीके, दोनों को एक में लेके चलते हैं। इसमें दोनों मिला होगा, करेंट अफेयर्स भी होगा और जीके भी होगा और स्टैटिक जीके भी होगा।
तो अगर मैथ की बात करें और रीजनिंग, जीके या करंट अफेयर्स, तो देखिए मैथ में आप कुछ टेंथ तक तो कम से कम सारे लोग लगभग मैथ्स पढ़े ही होते हैं। एलेवेंथ में बहुत लोग मैथ छोड़ देते हैं जो बायोलॉजी ले लेते हैं, ठीक है ना। रीजनिंग बेसिकली आपके जनरल मेंटल एबिलिटी के अंदर आता है, मतलब आपका तर्क शक्ति, आपका जो टेस्ट है वो मेंटल एबिलिटी का टेस्ट होता है कि आपके मतलब इसका टेस्ट लिया जाता है कि आपको कितना बेसिक नॉलेज है। तो मैथ्स के अंदर आपसे बेसिक से जो चैप्टर होते हैं जैसे परसेंटेज है, रेशियो है, प्रॉफिट एंड लॉस है, टाइम एंड वर्क है, टाइम एंड डिस्टेंस है, मेंसुरेशन है, अलजेब्रा है, ज्योमेट्री है, इस सबसे आपको प्रश्न पूछे जाएंगे। तो मैथ के मान लेते हैं बहुत इंपॉर्टेंट सो जब चैप्टर है उसको लिख देते हैं, प्रॉफिट लॉस है, ठीक है ना, परसेंटेज है, टाइम वर्क है, टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस है, ठीक है ना, इन सबसे प्रश्न पूछे जाएंगे। मेंसुरेशन है, अलजेब्रा है, ज्योमेट्री है, स्टैटिक्स है, ठीक है ना, ये सबसे आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें और भी एवरेज है, ठीक है ना, एवरेज भी लिख लेते हैं, अच्छा टॉपिक है, ठीक है ना, रेशियो है। तो आपसे मैथ में इन सब चैप्टर से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। और आगे हम जो भी CUET पे वीडियो लाएंगे तो आपसे इन सब टॉपिक पे अच्छे से इस पे क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे। जो प्रीवियस ईयर मतलब जो पिछले साल एग्जाम हुआ है CUET 2022 का, उसमें जो भी प्रीवियस ईयर में मैथ्स के और रीजनिंग और करंट अफेयर्स के प्रश्न पूछे जाएंगे या पूछे गए होंगे सॉरी, तो हम उस पर बातचीत करेंगे या उसको कैसे जल्दी से जल्दी हल करेंगे वो समझेंगे। बेसिकली देखिए, जब आप लोग ट्वेल्थ करके आते हैं तो आप वहाँ पे बहुत डिटेल में मैथ्स पढ़ के आते हैं, आप बहुत बेसिक से बनाते हैं वहाँ पे मैथ्स को कि कोई भी चीज़ को चूकी माना कि इस तरह करके बहुत सारे फॉर्मूलाज को यूज करते हैं, स्टेप बाय स्टेप बनाते हैं। लेकिन अब आपको क्या है कि एग्ज़ाम कॉम्पिटिटिव देने जा रही है, एक तरह से ये कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम ही है। तो अब इसमें क्या है ना कि आपको वहाँ पे एक्सप्लेनेशंस नहीं देना है, है ना, किसी भी क्वेश्चन का आपको एक्सप्लेनेशन नहीं देना, तो आपको वहाँ पे जल्दी से जल्दी बनाना है क्योंकि आपके पास टाइम भी है कम। टाइम आपको बताया ना कि आपको 45 मिनट लैंग्वेज और डोमेन के लिए 45 मिनट्स हैं अवेलेबल, और इसके लिए भी 45 मिनट्स ही होंगे, ठीक है ना। तो इस तरह करके आपके पास टाइम बहुत कम है, तो आप इसी टाइम के बीच आपको तीनों चीज़ बनाना है। तो आप वहाँ पे कोशिश करेंगे कि जल्दी से जल्दी बनाएं। तो हम आपको यहाँ पे शॉर्ट ट्रिक बताएंगे, हम आपको शॉर्ट ट्रिक मतलब बहुत जल्दी कैसे बनाना है, फॉर्मूला ना यूज करते हुए कैसे बनाना है, या अगर फॉर्मूला यूज भी करेंगे तो फॉर्मूला को जल्दी से जल्दी कैसे अप्लाई कर देना है क्वेश्चंस पे। तो इस तरह के चीज़ों पे हम लोग चर्चा करेंगे। रीजनिंग में भी क्या है कि रीजनिंग में भी आपसे।
बहुत सारे इसमें मैथमेटिकल रीजनिंग पूछे जाएंगे, क्वांटिटेटिव रीजनिंग पूछे जाएंगे, ठीक है ना, आपसे कोडिंग डिकोडिंग के प्रश्न पूछे जाएंगे, हो सकता है ब्लड लेसन से प्रश्न पूछ ले। तो आपको इन सब चीज़ों के बारे में आपको बताएंगे और इसको कैसे जल्दी बनाना है, कैसे अप्रोच जल्दी करना है, इन सब चीज़ों पे चर्चा करेंगे। जीके और करेंट अफेयर्स में तो देखिए क्या है कि ये आपको बस एक तरीका बता देंगे कि आपको कैसे पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है। तो बहुत सारे वेबसाइट्स पे आपको जीके मिल जाएंगे पढ़ने को, करेंट अफेयर्स आप न्यूज़पेपर पढ़ें, आप यूट्यूब चैनल दृष्टि का फॉलो कर लें, उस पर डेली कुछ ना कुछ करेंट अपडेट आते रहते हैं, स्टैटिक जीके के प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है ना। तो आप वहाँ पे वहाँ पे बहुत सारे क्विज होते हैं वेबसाइट पे, यूट्यूब चैनल पे इसके, तो आप उसको सॉल्व कर सकते हैं, उससे आपके जीके और करेंट अफेयर्स के पोर्शन बहुत आसानी से तैयार हो जाएंगे। तो आप वहाँ पे दृष्टि के CUET के हिंदी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वहाँ पे आपके बहुत सारे जीके और करेंट अफेयर्स के क्वेश्चंस आपको हर दिन नए नए दिख जाएंगे। और बाकी मैथ्स रीजनिंग के प्रश्न को आपको हम बहुत आसान तरीके से बता देंगे करने का, जिससे कि आप बहुत साधारण तरीके से, बहुत आसान तरीके से आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। इस तरह आप देख पाए कि आज CUET में कैसे कैसे आप बहुत आसानी से मतलब CUET का फॉर्म भी भर लेंगे, उसके बाद आप CUET की तैयारी कर लेंगे। तो हमारे दृष्टि के यूट्यूब चैनल को फॉलो कर लीजिए, मतलब Drishti CUET Hindi के यूट्यूब चैनल को, चैनल का क्या नाम है, Drishti CUET Hindi. आप इस यूट्यूब चैनल को फॉलो कर लीजिए, इस पे बहुत सारे अपडेट आते रहते हैं और आगे भी इस पे बहुत सारे वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। तो अब आप CUET के बारे में बहुत अच्छे से समझ गए होंगे कि CUET 2023 में क्या-क्या महत्वपूर्ण चेंजेज हुए हैं और CUET 2022 से 23 में क्या-क्या अंतर है। तो आप इन सब चीज़ों को आज इस वीडियो में समझ गए होंगे। तो अब आगे आप अपनी तैयारी को करते रहिए। फॉर्म आ चुका है, फॉर्म अप्लाई कर लीजिए समय से पहले, क्योंकि लास्ट में वेबसाइट में ग्लिचेज आ जाते हैं, फॉर्म अप्लाई करने में दिक्कत ना हो। तो आप जितना जल्दी से जल्दी हो फॉर्म को अप्लाई करके फ्री हो जाइए। उसके बाद आप अपनी तैयारी में लग जाइए। और एग्ज़ाम का डेट आपको बताया ही जा चुका है, 21 मई से 31 मई के बीच एग्ज़ाम है, तो मेरे हिसाब से समय भी काफ़ी है, तो आप अपनी तैयारी को बहुत अच्छे से कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, हम अगले वीडियो में आपसे मिलेंगे। बाकी आप अपनी तैयारी को करते रहिए। आज के लिए thank you so much.